क्या दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट का नाम Mount Sikdar होना चाहिए था? आखिर हिमालय की चोटी की ऊंचाई नापने वाला असली शख्स कौन था? एक बार फिर हिमालय के असली नाम को लेकर बहस जोर पकड़ रही है। सवाल उठ रहा है कि आखिर दुनिया की सबसे ऊंची चोटी को माउंट एवरेस्ट क्यों कहा जाए, खासतौर से तब जब उसकी ऊंचाई नापने वाला शख्स कोई और ही था। इस बारे में रेडियो होस्ट, नॉवेलिस्ट और कमेंटेटर संदीप रॉय ने दिलचस्प राय रखी। टाइम्स ऑफ इंडिया को दिए इंटरव्यू में संदीप रॉय ने इतिहास के पन्नों को एक बार फिर पलटा और बताया कि माउंट एवरेस्ट का असली नाम क्या था और ये भी बताया कि कैसे इस चोटी का नाम बदलना थोड़ा मुश्किल होगा। संदीप रॉय ने बताया कि हिमालय के सबसे दुर्गम इलाके में मौजूद इस चोटी की ऊंचाई 1852 में राधानाथ सिकदार ने नापी थी। सिकदार भारत के ग्रेट ट्रिगोनोमेट्रिकल सर्वे में शामिल थे। उन्होंने इस चोटी को तब के हिसाब से पीक 15 नाम दिया था। साल 1865 में इस बात की पुष्टि हो गई थी कि कंचनजंघा नहीं बल्कि यह दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है। अंग्रेजों ने इस चोटी का नाम कर्नल जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर रखा। जॉर्ज एवरेस्ट साल 1830 से 1843 के बीच भारत के सर्वेयर जनरल थे। एवरेस्ट का इस चोटी से कोई सीधा कनेक्शन नहीं है, सिवाय इसके कि उन्होंने तब कलकत्ता के हिंदू कॉलेज में पढ़ रहे सिकदार को नौकरी पर रखा था। एवरेस्ट के बाद सर्वेयर जनरल रहे एंड्रयू वॉ ने चोटी का नाम अपने पूर्ववर्ती के नाम पर रखने का प्रस्ताव दिया। वजह यह बताई कि उन्हें इस चोटी का कोई स्थानीय नाम नहीं मिला, जबकि तिब्बत में इसे चोमोलुंगमा और नेपाली में सागर माथा कहते थे। जिस शख्स ने चोटी की ऊंचाई नापी उसी के नाम पर चोटी का नाम हो, ऐसी मांग बार बार उठ रही है। इस साल एवरेस्ट डे यानी 29 मई पर हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट के प्रिंसिपल ग्रुप कैप्टन जयकिशन ने कहा कि अंग्रेजों का शासन खत्म हुए 7 दशक गुजर चुके हैं। भारत के पर्वतारोही इस चोटी को Mount Sikdar क्यों नहीं कहते? सिकदार के नाम पर चोटी का नाम हो, इसके पक्ष में कई तर्क दिए जा सकते हैं। साल 1843 में सर्वे विभाग के कामगारों के शोषण के खिलाफ उन्होंने आवाज उठाई। सिकदार की मौत के बाद छपे सर्वे मैनुअल में उनका नाम ही नहीं था, जबकि मैनुअल के मैथमेटिकल चैप्टर्स उन्होंने ही लिखे थे और एवरेस्ट ने सिकदार को अपना दाहिना हाथ कहा था। अब सवाल यह भी है कि माउंट एवरेस्ट भारत में नहीं है, ऐसे में उसका नाम हम कैसे बदल सकते हैं?
तो सबसे बेहतर विकल्प ये है कि भारतीय नाम को चीनी और नेपाली नाम के साथ रखा जाए, वह भी एवरेस्ट को हटाए बिना। अगर भारत चीन और नेपाल को मना ले कि वह इस चोटी को सिकदार के नाम पर रखने को तैयार हो जाएं, तो बात ही और होगी। भारत अगर राधानाथ सिकदार के नाम को पीढ़ियों को याद दिलाता रहे तो भी कुछ भरपाई हो सकती है। NBT online की रिपोर्ट।